आज हम बहुत ही ज़बरदस्त हेल्दी नाश्ता बना रहे हैं। इसके लिए हमने सूजी ले ली एक कप एक कप सूजी में आधा कप दही और आधा कप पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसको मिक्स करके हम 15 मिनट तक एक साइड पे रख देंगे। अभी हम ग्रीन चटनी बनाएँगे। इसके लिए हमने हरा धनिया ले लिया, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च डाल के। तो अभी हम इसमें कुछ मसाले डाल लेंगे। जैसे हमने यहाँ पे रोस्टेड चने डाल रही है, नमक डाल लिया है। तो इसमें थोड़ा सा दही डाल के थोड़ा सा पानी इसकी अच्छे से चटनी बना लेंगे। तो आप अपनी मनपसंद का और कुछ भी मसाला डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो। अभी हमने एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गर्म करके जीरा, राई डाल के इसको अच्छे से भून लिया है। अभी हम इसमें हरी मिर्च, प्याज डाल के भी भून लेंगे। तो जैसे ही भुन जाएगा हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स डाल देंगे। जैसे जहाँ पे मैं मटर डाल रही हूँ, गाजर, शिमला मिर्च, इन सारी चीज़ों को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे कॉर्न डाल के। तो हमें इसका थोड़ा सा क्रंचीपन भी रखना है, पूरा पकाना नहीं है। तो जैसे ही ये रोस्ट हो जाएगा तो थोड़ा सा इसमें हम पनीर डालेंगे, मैश करके पनीर को भी हम भून लेंगे, नमक डाल देंगे, चिल्ली फ्लेक्स डाल देंगे, आप चाहते तो आप काली मिर्च भी डाल सकते हो। तो जैसे ही हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से तो दूसरी साइड पे हमारी जो सूजी है वो तैयार है, उसको पंद्रह मिनट हो गए हैं। तो अभी हम इस सब सब्जियों को सूजी में डाल लेंगे, सूजी में डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे ही मिक्स कर लेंगे इसको, हमें ज़रूरत के अनुसार इसमें हम डाल लेंगे पानी। पानी आप ज़्यादा, हमने बैटर को पतला भी नहीं करना तो ज़्यादा थिक भी नहीं रखना, उसी हिसाब से डालना है। तो ये नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दोगे बहुत ही मज़ा आएगा। अभी हमने हरा धनिया इनो डाल के इनो के ऊपर थोड़ा सा पानी डाल लेंगे ताकि अच्छे से एक्टिव हो जाए, फूल जाए। तो अब हमारा बैटर है वो तैयार है। उधर हमारा नॉन स्टिक जो तवा है वो भी रेडी है। तो अभी इन मटेरियल को हम तवे पे डाल के फैला लेंगे, ना तो ज़्यादा हम इसको मोटा रखेंगे ना पतला रखेंगे। इसको कवर करेंगे मीडियम आंच पे, इसको अच्छे से पका लेंगे। तो जैसे ही एक साइड पे पक जाएगा हम उसमें ऑयल लगा के दूसरी साइड भी पका लेंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही हेल्दी इजी बनने वाला है। आप इसे शाम के टाइम पे खाइए, सुबह के टाइम पे पे खाइए, बच्चों को दीजिए, बहुत खुशी खुशी सारी वेजिटेबल खा लेंगे। तो देखें कितना अच्छा मज़ेदार नाश्ता है। तो इस तरीके से हम दोनों साइडों से पका लेंगे। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर करें। आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। और ये हमारा नाश्ता तैयार है, हम चटनी के साथ इसको सर्व करेंगे गर्मा गर्म। तो इंजॉय करिए। Thank you for watching.